नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप डीएलएड प्रथम सेमेस्टर के विज्ञान प्रश्न पत्र जो कि वर्ष 2017 में पूछा गया था, उस पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। यदि विगत पाँच वर्षों में पूछे गए डीएलएड प्रथम सेमेस्टर के सभी सब्जेक्ट्स के पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया था, मछली में श्वास लेने के लिए कौन सा अंग पाया जाता है? तो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, गलफड़ा। दूसरा प्रश्न पूछा गया था, एक गज बराबर होता है, तो एक गज तीन फुट के बराबर होता है, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही उत्तर है। तीसरा प्रश्न पूछा गया था, घुलनशील ठोस पदार्थों को द्रव से पृथक करने की विधि है, तो वाष्पन विधि द्वारा घुलनशील ठोस पदार्थों को द्रव से पृथक किया जाता है, क्योंकि जब उनको वाष्पीकृत किया जाता है तो जो जल होता है वो वाष्प बन करके उड़ जाता है और जो ठोस होता है वही केवल बचता है। तो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, वाष्पन। चौथा प्रश्न पूछा गया था, पहलवान को भार उठाने में लगने वाला बल है, तो यहाँ पर पेशीय बल इसका सही उत्तर हो जाएगा। बहुविकल्पीय में अंतिम प्रश्न पूछा गया था, चने के बीज में दो हल्के पीले रंग की संरचनाओं का नाम क्या है? तो इसको बीज पत्र बोला जाता है। ऑप्शन नंबर तीन बीज पत्र इसका सही उत्तर है। दोस्तों बात करेंगे अति लघुत्तरीय प्रश्नों की। छठा प्रश्न पूछा गया था, जलीय पौधों के तने व पत्ती की एक एक विशेषता लिखिए। जो पौधे जल में पाए जाते हैं उनके तने और पत्ती की विशेषता के बारे में पूछा जा रहा है। तो पहला आप लिख सकते हैं कि कुछ जलीय पौधों के तनों में हवादार स्थान होते हैं जिससे वे पौधे को पानी में स्थिर रखते हैं, तो ये तने की विशेषता हो गई। और पत्तों की विशेषता के बारे में आप लिख सकते हैं कि कुछ पौधों की पत्तियां पानी के ऊपर तैरती रहती हैं जिससे वे सूर्य की रोशनी को प्राप्त कर सकें। सातवां प्रश्न पूछा गया था, कीटभक्षी पौधों की विशेषता एवं नाम लिखिए। कीटभक्षी पौधे की विशेषता के बारे में आप लिख सकते हैं कि ये पौधे दलदली जमीन या पानी के पास उगते हैं और इन्हें नाइट्रोजन की अधिक जरूरत होती है। जब इन्हें पोषक तत्व नहीं मिलता है तो ये कीट पतंगों को खा करके इसकी कमी को पूरा करते हैं। और साथ ही साथ आपसे कीटभक्षी पौधों के नाम के बारे में भी पूछा गया था, तो आप लिख सकते हैं पहला पीचर प्लांट, दूसरा आप लिख सकते हैं ड्रोसेरा, तीसरा होता है डायोनिया, इसके अलावा सेरोसेनिया और यूट्रिकुलेरिया, ये सभी कीटभक्षी पौधों के श्रेणी में आते हैं। आठवां प्रश्न पूछा गया था, वृत्तीय गति एवं घूर्णन गति का एक एक उदाहरण लिखिए। वृत्तीय गति के बारे में आप लिख सकते हैं कि किसी वृत्ताकार पथ पर होने वाली गति वृत्तीय गति कहलाती है। जैसे कि सूर्य के चारों तरफ एक वृत्तीय पथ पर पृथ्वी उसकी परिक्रमा कर रही है, तो ये एक वृत्तीय गति का उदाहरण हो गया। घूर्णन गति के बारे में आप लिख सकते हैं कि किसी अक्ष के परितः वस्तु का परिक्रमा करना घूर्णन गति कहलाता है। जैसे पृथ्वी अपने अक्ष के परितः घूम रही है तो ये पृथ्वी की घूर्णन गति हो गई। बात करेंगे प्रश्न संख्या नौ की, सरसों के पुष्प के विभिन्न अंगों के नाम लिखिए। तो सरसों के पुष्प के विभिन्न अंग के बारे में आप लिख सकते हैं, पहला पुष्प आधार, दूसरा बाह्य दल, तीसरा पंखुड़ियां, चौथा पुंकेसर और पांचवा कार्पेल, जिसे अंडप भी कहा जाता है।
दसवां प्रश्न पूछा गया था, डॉक्टरी थर्मामीटर में हम मानव शरीर के डिग्री सेंटीग्रेड यानी डिग्री सेल्सियस में किस सीमा के अंतर्गत ताप माप सकते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस के बीच में तापमान मापा जा सकता है। आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि कई बार हमने सुना है कि किसी को बुखार 102 डिग्री हो गया, तो मैं यहाँ पर बता दूं कि वो फ़ारेनहाइट में होता है, जबकि प्रश्न में आपसे डिग्री सेल्सियस में पूछा गया है, डिग्री सेंटीग्रेड में पूछा गया है, ठीक है। तो आपका उत्तर हो जाएगा 35 से 42 डिग्री सेल्सियस। बात करेंगे अति लघुत्तरीय के अंतिम प्रश्न की। ग्यारहवां प्रश्न पूछा गया था, पेड़ पौधों में अलैंगिक प्रजनन की विधियों के नाम लिखिए। तो पेड़ पौधों में अलैंगिक प्रजनन की विधियों के बारे में आप लिख सकते हैं। पहला विखंडन होता है, दूसरा कलिकोत्पादन, तीसरा खंडन और चौथा कायिक प्रवर्धन। दोस्तों अब बात करेंगे लघुत्तरीय प्रश्नों की। बारहवां प्रश्न पूछा गया था, पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाने वाले जंतुओं एवं पौधों में अनुकूलन हेतु क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, लिखिए। तो पर्वतीय क्षेत्र में सामान्यतः बहुत ठंड पाई जाती है, सर्दियों में तो बर्फ भी जम जाती है और लगातार वहां पर बर्फबारी होती है। पर्वतीय क्षेत्रों में कुछ विशेष जंतु जैसे कि याक, भेड़, पहाड़ी बकरी, भालू आदि पाए जाते हैं। यह जंतु वहां के ठंडे वातावरण में रहने के लिए उनके शरीर की त्वचा बहुत मोटी होती है। मोटी त्वचा के नीचे वसा की एक परत और त्वचा के ऊपर घने एवं लंबे बाल पाए जाते हैं, जिसकी वजह से वह ठंड से बच सकते हैं। बाल लंबे होने की वजह से इन्हें अत्यधिक सर्दी या फिर ठंड नहीं लगती है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण विशेषता आप लिख सकते हैं पर्वतीय क्षेत्र में पाए जाने वाले जंतुओं के बारे में। इसके अलावा अगर पौधों की बात की जाए तो जहाँ पर बर्फबारी होती है वहाँ पर पौधे शंकुधारी नुमा हो जाते हैं, ताकि जो बर्फ है वो पौधे की पत्तियों पर या फिर पौधों पर ना रुक सके और नीचे गिर जाए। तो ये कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं वहाँ की जंतु और पौधों के बारे में। तेरहवां प्रश्न पूछा गया था, गति किसे कहते हैं, गति के कौन-कौन से नियम हैं, लिखिए। किसी पिंड की स्थिति समय के साथ बदलती है तो ये कहा जाता है कि वह पिंड गति की अवस्था में है। गति के नियम के बारे में भी पूछा गया था, तो गति के कुल तीन नियम हैं। पहला प्रथम नियम जिसे जड़त्व का नियम कहा जाता है, दूसरा संवेग का नियम और तीसरा क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। यह नियम न्यूटन के द्वारा दिए गए थे, इसी वजह से इसको न्यूटन के गति के नियम के रूप में भी जाना जाता है। पहले नियम के अनुसार यानी जड़त्व के नियम के अनुसार अगर कोई वस्तु स्थिर अवस्था में है या फिर कोई दूसरी वस्तु गतिमान अवस्था में है तो वह अपनी पूर्व अवस्था में ही बनी रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। दूसरा है संवेग का नियम। इसके अनुसार दो वस्तुओं के संवेग का योग टकराने के पहले और टकराने के बाद बराबर रहता है, जबकि उन पर कोई असंतुलित बल कार्य ना कर रहा हो।
इसे संवेग संरक्षण का नियम कहते हैं। यानी कि मान लीजिए कि दो पिंड हैं, ठीक है, दो पिंड, एक बड़ा पिंड है और एक छोटा पिंड है, अगर आपस में टकराते हैं और बड़ा पिंड ज़्यादा बल के साथ छोटे पिंड को पीछे की तरफ धकेल रहा है, तो बड़ा पिंड जिस भी स्पीड से पहले आ रहा होगा, क्योंकि संवेग क्या होता है, P बराबर एम वी होता है, यानी कि द्रव्यमान गुणे वेलोसिटी। तो जो पहले का द्रव्यमान गुणे वेलोसिटी यानी पहले पिंड का था और दूसरे का जो द्रव्यमान गुणे वेलोसिटी होगा वो आपस में बराबर होगा, यही संवेग संरक्षण का नियम कहलाता है। इसके उदाहरण के तौर पर आप लिख सकते हैं कि क्रिकेट खिलाड़ी तेजी से आती हुई गेंद को कैच करते समय अपने हाथों को गेंद के वेग को कम करने के लिए पीछे की ओर खींच लेता है ताकि चोट कम लगे। ये संवेग संरक्षण के नियम के अंतर्गत ही होता है। बात करेंगे गति के तीसरे नियम की, तो जिसे क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहते हैं। प्रत्येक क्रिया की उसके बराबर और उसके विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है, इसे गति का तृतीय नियम या फिर क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहते हैं। जैसे कि कुएं से पानी खींचते समय रस्सी टूट जाने पर व्यक्ति का पीछे गिर जाना। दूसरा आप लिख सकते हैं रॉकेट का आगे बढ़ना, ऊंचाई से कूदने पर चोट लगना, ये सभी गति के तृतीय नियम के उदाहरण हैं। चौदहवां प्रश्न पूछा गया था, अमरबेल, सिंघाड़ा एवं आर्किड में किस किस प्रकार की जड़ें सहारा देने वाली होती हैं और वे किस प्रकार एक दूसरे से भिन्न होती हैं। सबसे पहले बात करेंगे सिंघाड़े के जड़ों के बारे में, तो इसमें प्लावी जड़ पाई जाती है। स्क्रीन पर आप इमेज देख पा रहे होंगे, कुछ जलीय पौधों की जल की सतह पर तैरने वाली शाखाओं के ऊपर की ओर एक अपस्थानिक जड़ निकलती है जो कि हल्की, मुलायम, रंगहीन, स्पंजी होती है। ये जड़ें जल की सतह के ऊपर हवा का संग्रह कर पौधों की सतह पर तैरने में सहायक होती है। सिंघाड़ा में इस प्रकार की जल पाई जाती है। दूसरा, अमरबेल की जड़ों के बारे में पूछा गया था। आप स्क्रीन पर अमरबेल का फिगर देख पा रहे होंगे। परजीवी पौधों से विशिष्ट प्रकार की रचना निकल करके पोषक पौधों के तनों में घुस जाती है और वहां से खाद्य पदार्थों का अवशोषण करती है। इन रचनाओं को हॉस्टोरियम या चूसक जड़ें कहते हैं। अमरबेल, चंदन आदि में परजीवी जड़ें पाई जाती हैं। आप स्क्रीन पर पूरा फिगर देख पा रहे होंगे। बात करें आर्किड जड़ों की, तो इसमें अधिपादप जड़ें पाई जाती हैं। कुछ पौधे अन्य वृक्षों पर उगते हैं। इस प्रकार के पौधों को अधिपादप पौधे कहते हैं। इन पौधों से विशेष वायवीय जड़ें निकलती हैं जो कि हवा में लटकती रहती है। ये वायवीय जड़ें बाहर से वेलामेन नामक आवरण द्वारा ऊपर से ढकी रहती है। यह उत्तक हवा से नमी सोख लेता है। हवा की नमी में उपस्थित लवणों का अवशोषण भी इन्हीं जड़ों के द्वारा होता है, जैसे कि आर्किड के पौधों में। आप स्क्रीन पर इमेज देख पा रहे होंगे। ये प्रश्न थोड़ा मिसप्रिंट है। विभिन्न प्रकार के मापक यंत्रों का उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं, ये हो सकता है। मापक बर्तन अपने आप में एक विवादित प्रश्न बन जाता है।
तो यहाँ पर कुछ मापक यंत्र के बारे में आप लिख सकते थे, जैसे कि अमीटर के बारे में, एनीमोमीटर के बारे में, बैरोग्राफ के बारे में जो कि वायुमंडलीय दाब का मापन करने में प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा कार्डियोग्राफ के बारे में जो कि हृदय गति का मापन करता है, गैल्वेनोमीटर के बारे में जो कि अति अल्प विद्युत धारा का मापन करता है। इसके अलावा फोटोमीटर के बारे में जो प्रकाश दीप्ति का मापन करता है। इस, इसी प्रकार से मापक यंत्रों का कुछ उल्लेख आप कर सकते हैं। बात करेंगे प्रश्न संख्या 16 की, ठोस, द्रव एवं गैस की आणविक संरचना का सचित्र वर्णन कीजिए। ठोस की आणविक संरचना का फिगर आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। ठोस में कणों के बीच जो अंतरा आणविक स्थान होता है वो काफ़ी कम होता है। ठोस के कणों में आकर्षक बल अधिक होने के कारण इनका निश्चित आकार और आयतन होता है। द्रव की आणविक संरचना का फिगर आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। द्रव में कणों के मध्य बंधन ठोस की तुलना में कम होता है, अतः कण जो होते हैं वो गतिमान होते हैं। इनका निश्चित आकार नहीं होता है, अर्थात जिस आकार में ढाल दिया जाए उसी आकार में ये द्रव ढल जाते हैं। इनका आयतन निश्चित होता है। गैस की आणविक संरचना की बात की जाए तो गैस के कणों के मध्य बंधन ठोस और द्रव की तुलना में काफ़ी कम होता है, अतः कण बहुत गतिमान होते हैं। इनका ना तो कोई निश्चित आकार होता है और ना ही निश्चित आयतन होता है। सत्रहवां प्रश्न पूछा गया था, बीजों के प्रकीर्णन किस किस माध्यम द्वारा होते हैं, लिखिए। तो कीटों के द्वारा बीजों के एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्थानांतरण करने की क्रिया को ही बीज प्रकीर्णन कहते हैं। इसके माध्यम के बारे में आप लिख सकते हैं कि कुछ बीजों में कांटे होते हैं जो पशुओं की खाल और उनकी पूंछों के बाल, भेड़ों के ऊन, मनुष्यों के कपड़ों आदि में फंस करके दूर तक चले जाते हैं। दूसरा आप लिख सकते हैं कुछ बीज हल्के रेशे जैसे होते हैं जो हवा में उड़ करके फैलते हैं, जैसे कि रुई या फिर कपास के बारे में आप लिख सकते हैं। तीसरा आप लिख सकते हैं कुछ बीज भीतर से खोखले होते हैं और इसके खोल स्पंजी और तंतुमय होने से ये पानी में तैरकर दूर तक पहुंच जाते हैं, जैसे कि नारियल। चौथा आप लिख सकते हैं कुछ बीजों में पंख होते हैं, जैसे कि मेपल। पांचवा लिख सकते हैं कीटों की सहायता से भी कुछ बीज एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंच जाते हैं। दोस्तों हम लोग वीडियो के बिल्कुल अंतिम पड़ाव में आ चुके हैं। अभी तक का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। इस प्रश्न पत्र का अंतिम प्रश्न पूछा गया था, बीजों के अंकुरण का नामांकित चित्र बनाइए। बीजों के अंकुरण होने की प्रक्रिया और चित्र के माध्यम से पूरा देख पा रहे होंगे। प्रश्न में आपसे वर्णन करने के लिए नहीं बोला गया है, सिर्फ आपको चित्र बना देना है। दोस्तों यहाँ पर डीएलएड प्रथम सेमेस्टर वर्ष 2017 के विज्ञान प्रश्न पत्र का पूरा पेपर सॉल्यूशन आपने देखा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही पिछले पाँच वर्षों में पूछे गए डीएलएड प्रथम सेमेस्टर के सभी सब्जेक्ट्स के पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।